वेल लॉक अप इस शो के अगर बार करेंगे तो लॉक अप में ऐसे बहुत ही कम लोग थे जिनके उपर हम आक्षडी बोल सकते हैं कि यूझा वाट ये सबसे बेस्ट कंटेस्टेंस थे ये सबसे बेस्ट कह दी थे इन में से कोई जीतेगा गारेंटी है या फिर इस शो को ना चलाने वाले सिर्फ यह ही लोग है जो अच्छा कॉंटेंट देते थे एक तो कॉंट्रवर्सी हो या फिर फूल ऑन एंटेटेंमेंट हो किसी पी तरीके से और्डेंस इसको एंगेश रखने का काम ये कंटेस्टेंस कर सकते हैं वैसे काफी कम कंटेस्टेंस थे और उसमें स्टॉप पे नाम था मुनवर फारूकी का चलिए आपको बताते हैं कि मुनवर अपने रीसेंट इंटर्व्यू में लॉक अप के एक्स्पीडियंस के बारे में क्या के रहे है अगर मुनवर नहीं जीता तो उनके बदले कौन अधर परसन था कौन अधर कैदी था जो जीतन डिजर्व करता था अब देख रहे हैं फीफा फूस में हूँ आपकी होस्टन दोस्व दांगी करनेक बता दे आपको मुनवर फारूकी ने ये शो जीता और आइटिंक स्टार्टिंग से ही लोगों को कहीं नगई पता चलनी लग गया था कि मुनवर जो है यूही कोई बाक कि कैदियों की तरह अक्चली नहीं है काफी अलग है और उसमें एक विनिंग कॉलिटी जो है लोगों को पहली ही दिखने शुरू हो चुकी थी उनका फाइंडम दिन बढ़ता जा रहा था मुनजली के फैंस यानि मुनवर अंजली के फैंस भी है मुनवर की चंता भी है दो लोग उनके फैंस नहीं थे वो भी धीरे धीरे उनके फैंस जो है बनने लग गए अब आपको बता देते हैं कि मुनवर को एक सवाल पूछा गया था अपने रीसेंट इंटर्व्यू में कि अगर आप नहीं जीतते लॉक अप तो आखिर कॉन लॉक अप जीता इसके उपर म मतलब यह है कि मेरी जगा कोई और डिजर्विंग मिनर नहीं था मेरे बदले कोई और जीत ही नहीं सकता था इट वेसे क्लियर कान कट कि बस सिर्फ मुनवरी जीतेगा मुनवर के अलवा कोई नहीं तो कापी काफिडेंस से उन्होंने कहा कि अगर मुनवर नहीं होता तो मैं इस जीतना डेजर्व करता था और मैं जीत भी गया उसके बाद वो हसे भी क्या कुछ कहना चाहते हो उसके बारे में do let me know in the comment section I'll see you soon